Welcome friends, आज हम बात करेंगे पाँच ऐसे फूड की जो आपके ब्रेन पे बहुत ही बुरा असर डालते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
पहला, ज़्यादा नमक। नमक में सोडियम की अधिक मात्रा होती है, लेकिन ज़्यादा नमक खाने से इसका बौद्धिक क्षमता पर असर पड़ता है। अगर आप ज़्यादा नमक का सेवन करते हैं तो आपका ब्लड प्रेशर बढ़ता है, जिससे बेचैनी होती है। इसी वजह से सोचने और समझने की क्षमता प्रभावित होती है। इसलिए ज़्यादा नमक का सेवन करने से बचना चाहिए, क्योंकि यह आपके दिमाग को कमज़ोर बनाता है। दूसरा, ज़्यादा मीठा। लोग भले ही मीठे को बड़े शान और शौकत के साथ खाते हों, लेकिन मीठा आपके शरीर के कई अंगों को नुकसान पहुंचाता है। इससे न केवल मोटापा, डायबिटीज़ बढ़ने का खतरा बढ़ता है, बल्कि ये आपके दिमाग को भी कमज़ोर कर देते हैं। ज़्यादा मीठा खाने से तार्किक क्षमता और नई बातों को सीखने की क्षमता पर असर होता है। सोडा, फ्रूट ड्रिंक्स आदि में शुगर की बहुत अधिक मात्रा होती है। इससे न केवल वेट बढ़ने के चांस होते हैं, बल्कि डायबिटीज़ टाइप टू होने का खतरा भी बढ़ जाता है। टाइप टू डायबिटीज़ के रोगियों में या जिन लोगों के ब्लड में शुगर की बहुत अधिक मात्रा होती है, उनमें डिमेंशिया यानी याददाश्त कम होने और अल्जाइमर होने के चांस बढ़ जाते हैं। फोर्थ, निकोटिन। निकोटिन दिमाग का सबसे बड़ा दुश्मन है। निकोटिन का सेवन करने से दिमाग से खून, ऑक्सीजन और ग्लूकोज का प्रवाह बाधित होता है। इसके अलावा ज़्यादा निकोटिन का सेवन करने से चीज़ों को समझने में दिक्कत होती है। निकोटिन का नियमित सेवन करने से आदमी भुलक्कड़ बन जाता है और किसी भी काम को ठीक तरह से नहीं कर पाता। फिफ्थ, फास्ट फूड। लोगों में फास्ट फूड खाने का चलन सा हो गया है, लेकिन ये आपके स्वास्थ्य के साथ साथ दिमाग को भी कमज़ोर मौजूद रसायनों की संरचना बदलती है। इसके कारण बेचैनी और डिप्रेशन से जुड़े लक्षण शुरू हो जाते हैं।
फ्रेंड्स, आज से आप ऐसा क्या करने वाले हैं जो आपके ब्रेन के लिए हेल्दी हो, कमेंट में जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.